अगर आप चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी सारी नोटिफिकेशन आप तक आती रहें हेलो अब्रिवन स्वागत आपका हमारी चैनल जिसका नाम है गॉर्मेंट एक्जाम्स फंडा NDA 2 2019 के लिए क्रेंट फेर्स की सीरिस चल रही है आज इसका रहेगा पार्ट नमबर 6 अगर आपने पहले 5 पार्ट नहीं देखे तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए और अगर अभी तक आपने जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके जो भी हम एंडिये की वीडियो जा तो चलिए बिना देर के हम शुरू करते हैं तो आज का जो हमारा पहला कोश्चन है वर्ट विल्बी दी थीम ओफ इंटरनेशनल डे ओफ योगा 2019 इंडिया देखिए इस बार थीम क्या थी इंटरनेशनल डे ओफ योगा की जो 2019 में हुआ है सबसे पहले इंटरनेशनल योग दे किस दिन मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है 21st जून को 21st जून डे भी याद रखना है important days जो है ये आपके एंडिया के पर में आ सकते हैं तो important days आपको पता होने जाहिए तो इंटरनेशनल डे ओफ योगा 21st जून और इस बार उसकी थीम क्या थी थीम थी योगा फोर ह तो option number A तो चलिए चलते हैं आगे आगे देखते हैं where was India's first and world's third dinosaur museum come park inaugurated तो देखिए इंडिया का पहला dinosaur museum come park inaugurated कहां पे हुआ है तो ये हुआ है गुजरात में आगे देखते हैं where was the chokhandi stoop situated देखिए हुआ क्या है अभी अभी archaeological survey of India जो है ये जो हमारे पुराने monuments होते हैं जो बहुत साल पहले से बने हुए हैं तो उनका सर्वेक्षन करती है ये body archaeological survey of India उन्होंने अभी अभी जो हमारा chokhandi stoop है इसको कहा है कि ये monument of national importance है तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो हमारा chokhandi stoop है ये कहां पे है तो ये है सारनाच उत्तर परदेश में इसको star mark कर लीजिए ये आपको पूछा जा सकता है आगे देखते हैं which countries Indian embassy organized the Gandhi cycle rally for peace to mark the 150th birth anniversary of महात्मा गांदी तो अभी अभी क्या हुआ है ये जो 2 October हमारा निकला था न ये 150th birth anniversary थी महात्मा गांदी की तो इसके उपर इस बार कोई भी कोशन आ सकता है तो महात्मा गांदी के बारे में भी इस बार पढ़के जाना तो ये जो इसका अंसर होगा वो होगा साओधी अरेबिया आगे देखते हैं which year is set up as a target year to make India 5 trillion dollar economy देखिए इस बार जो बजट आया था उसमें भी ये बात काफी हुई है कि इंडिया को 5 trillion dollar economy बनाना है कब तक year important है अगले 5 सालों में यानि की target है 2024 का year आपको पता होना चाहिए year बहुत जादा important है ट्यूबर के losses इंडिया कब तक खतम करना चाहता है 2025 तक HIV AIDS कब तक खतम करना चाहता है 2030 तक ये सारी चीज़े याद रखनी है और 5 trillion dollar economy कब तक बनेंगे 2024 तक ऐसा हमारा target है आगे देखते हैं विच कंट्री इस होस्टिंग दी इंटरसेशनल मीटिंग ऑफ किम्बली प्रोसेस इंग जून 2019 तो देखिए अभी अभी इसकी मीटिंग हुई थी किम्बली प्रोसेस की NDA के पेपर के लिहाद से आपको इतना पता होना चाहिए कि किम्बली प्रोसेस जो है ये डाइमेंड से रिलेटिड है ये चीज़ याद रखना और ये याद रखना कि ये जो मीटिंग है ये हुई है इस बार इंडिया में आगे चलते हैं तो देखिए ये हुई है न्यू दिल्ली में अब ये UNCCD क्या है इसका क्या मतलब है इसका ये मतलब है कि जो हमारा लैंड है उसकी फर्टिलेटी कम हो रही है वो कम उपचाव हो रहा है जिसकी वज़ा से वो डैजर्ट बनता जा रहा है डैजर्ट मरुस्थल तो वो लैंड जो है अपनी फर्टिलेटी लूज ना करे और डैजर्ट ना मने उसके लिए जो स्टेप से उठाए जाते हैं उसके लिए जो आपस में कर्वेंशन साइन की गई है उसको कहते हैं यूनाइटिड नेशन कर्वेंशन टू कॉमबेट डि यह अपने सर्च करना है और नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है मुझे तो देखिए हमें सभी लोगों को साफ सुथरा पानी पीने को मिलेगा इंडिया की सिटिजन्स को वाटर क्राइसीज चल रहे थे यह बहुत जादा इंपोर्टेंट कोशन है इस बार का तो कब तक गॉर्णमेंट ने डिसाइड किया है कि सभी को साफ सुथरा पीने का पानी जरूर मिलेगा तो यह यह है दोहजार चौबिस फाइव ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी भी दोहजार चौबिस साफ पानी दोहजार चौबिस ट्यूबर्क लॉसिज दोहजार पच्चिस एड्स खतम करने का यह दोहजार तीस सारी चीज़े याद रखनी है बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वियर वास वर्ल्स लार्जेश मल्टी स्टेज मल्टी परपर्ज कलेशवरम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट देखिए यह कोशन आपको ड्रेक्ट ली आए कि यह वर्ल्ड का सबसे बड़ा जो है मल्टी स्टेज जो है इरिगेशन प्रोजेक्ट है इसकी वज़ा से यह कोशन बनेगा ही बनेगा कलेश्वरम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट कहां पर तेलांग ना में आगे देखते हैं which railway station has become India's first green and clean railway station तो देखिए कौन सा ऐसा पहला railway station है जो बिल्कुल green और clean railway station मना है green का मतलब है कि वहाँ बिल्कुल भी pollution नहीं है या ऐस्या सर्मान नहीं है जो pollution करता है कौन सा है यह यह है उधान railway station कहां पे गुजरात में गुजरात तो यह चीज धियान में रखनी है तूसरी चीज आपका काम है कि हमारे जितने भी railway zone है railway zone इनके headquarter जरूर करके जाने है और हमारी defense forces की जितनी commands है उनके भी headquarter करके जाने है कौन कौन सी मनलब की army के जो headquarter है air force के headquarter है और उसके इलावा navy के headquarter है यह और railway zones के headquarter यह ज़रूर करके जाने है इस पर आपको question बन सकता है military exercises भी ज़रूर करके जाने है military exercises तो चलिए चलते हैं आगे आगे देखते हैं which country topped in the global peace index 2019 released by institute for economics and peace यानि कि सबसे जादा शान्ती वाला देश कौन सा है तो यह है Iceland इंडिया का rank था 141 पाकिस्तान का rank था 152 इंडिया बहुत जादा पीछे है आपने देखा ही है कि काफी बार जो है आतंकी हमले होते रहते हैं तो उतना शान्ती प्रिये देश इंडिया नहीं है इंडिया का rank है 141 और Iceland का rank है number one यह सारी चीजे ध्यान में रखनी है आगे देखते हैं which country is set to surpass China as world's most populous country by 2027 as per UN's report तो देखिए अभी अभी यह बात आई थी कि चाइना इस वक जो है सबसे जादा population वाला country है लेकिन UN ने एक report publish की थी जिसके according चाइना को overtake कर लेगा इंडिया 2027 तक 2027 तक इंडिया चाइना को पीछे छोड़ देगा और इंडिया की population world में सबसे जादा होगी फिलाल के लिए सबसे जादा population है चाइना में Name the cryptocurrency which is set to be launched by Facebook देखिए यह नाम बहुत जादा important है करेगा 2020 में उसका नाम है Libra Libra यह चीज ध्यान में रखनी है आगे देखते हैं पहली Gulf Country कौन सी है जिसने Anti-Money Laundering Platform Go AML जो है उसको launch किया था सबसे पहले आपने क्या चीज़ याद रखनी है कि Go AML क्या है यह है Anti-Money Laundering Platform अगर आपको यह पूछा जाए Go AML किसने launch किया उसका अंसर होगा UAE ने United Arab Emirates ने अगर पूछा जाए Go AML क्या है तो यह है Anti-Money Laundering Platform इसमें क्या है जितने भी हमारे banks है या और financial institutions है वो क्या करेंगे एक एक चीज़ की report देंगे report देने से क्या होगा कि कोई भी illegal activity होगी illegal trade होगा पैसे का वो पता चल जाएगा जिसकी वज़ा से terrorism रुकेगा, crime रुकेगा, drugs रुकेंगे तो यह launch किया है UAE ने तो चलिए आज के लिए विराम लेता हूँ यह थे हमारे part 6 के important current affairs एंडिये के जल्दी मिलेंगे हम अपनी अगली series के साथ Thank you so much